गुरु प्यारी सासंगर जी वहे गुरु जी का खालसा वहे गुरु जी दी फते मैं अमन्दीप पौर आश्वानू श्री गुरु अर्जन देव जी दे पाई मन जी दी साखी सुनान जा रही हैं तेरा की या मीठा लागे श्री गुरु अर्जन देव जी ने परमाया कि सिखा सिखी ते सिखी नहीं पहले उना दत्या कर जो सिखी तो उलट हन ता तुँ सिखी निभा सकेंगा पाई मन जी अपने पिंट बापिस आ गए ते उन्दे ही उन्ना ने अपने तीर खाने नू टा दिता ते सिखी सरवर्दी पूजा करनी भी छट दिती बहुत मुश्किला आया इतिहास इस गालदा गवा है कि उन्ना ने अपने पिंट दे वसनीखा बलो की ते विरोध नू भी कुछ ना समझेया केंदे हन उन्ना दा आर्थिक संकट भी इन्ना डूंगा हो गया कि कार विच खान लई भी कुछ ना रहा ते उन्ना नू करदा खरच तोरन लई का विच ना शुरू कर दिता इन्नी मुश्किला विच भी उन्ना दे कार कोई आया ते कदे भी खाली हाद वापिस नहीं गया वो सिखी विच इन्ने लीन हो गए कि अपनी सुद्बुधी पुल गए ते अम्रेत विले उठना बाणी सर्वन करना कीतन दरबार जाना ते गुरू करदे कोड़या लई काल लेओंदे उस तो उपरांत लंगर दी सेवा लई लकड लेओंदे ते सेवा करदे रहन दे एक दिन गुरू साहिब जी ने पुछया कि पाई मन जी प्रिशादा कितो शक देओ पाई मन जी ने कहा कि लंगर विच्चो शक लेना हा गुरू साहिब जी ने कहा कि पाई मन जी एक आदी सेवा हुई एता मजदूरी हो गई जेडी तुसी जंगल तो लकड लेओंदे हो ओदा तुसी प्रशादा शक लेंदे हो। एक आदी सेवा एता मजदूरी हो गई। अगले दिन दो पाई मान जी ने संगता दी चूठियां पतला विचो जो बचया ओशकना शुरू कर देता। गुरू साहिब जी ने एक वरी होर पुछया पाई मान जी प्रशादा कितो शक दे हो। पाई मान जी ने कहा कि संगता दी चूठियां पतला विचो जो बचदा है मैं ओशक लेंदा है। गुरू साहिब जी ने कहा कि पाई मान जी एक आदी सेवा एता पशुपक्षियां ते टिड़ते लत्मारन वाली गाल हो गई। संगता दी चूठियां पतला विचो जो बचदा है ओँ हिस्सा पशुपक्षियां लें होंदा है। एक आदी सेवा। एदा ही चलदा रहा पाई मान जी कीरत कर दे रहे ते सेवा सिम्रन कर दे रहे। एक दिन ओ जंगल विचो लकडा लिया रहे सन। ते बहुत मी पैना शुरू हो गया, खनेरी चकर चलना शुरू हो गया, पाई मान जी दुफान दी चपेट विच आ गये ते खूविच डिग पए। खूविच डिग के वी उना ने सिम्रन करना नहीं छड़िया ते अपनी जान तो जाधा लकडा नू अपने सिर्थे टिकाई रखिया। ओथे अमने सर चिंता होन लगी की पाई मान जी अजे तक वापिस नहीं आया हन। गुरू साहीब जी ने अपने सिखान नू पाई मन जी दी पाल वास्ते पेजिया। सिखाने वेख्या कि पाई मन जी खूविच वी अपनी जान तो जाधा लकडा नू संभाली सिर्थे टिकाई ते सेवा सिम्रन कर रहे सन। गुरू साहीब जी नू सिखाने एदस्या ते गुरू साहीब जी नंगे पैरी ही दोड़ पये। रस्सा सुटया गया ते उनना नू कहा कि पाई मन जी बार आ जाओ। पाई मंज जी ने कहा कि नहीं, पहले लकडा नू बार कड़िया जाए, उस तो बाद ही मैं वापिस बार आऊंगा। एद्धा ही होया, पहले लकडा नू कड़िया गया, बार विज पाई मंज जी बार आए। इनना दी, इननी कालना वेख, गुरु साहिब जी ने पाई मंज जी नू गलना लालया, ते कहा, पाई मंज जी तो आड़ी कालताईं पई है, मंग लो जो मंगना है, पाई मंज जी ने कहा, गुरु जी तुसी पहला ही बोध कुछ दित्ता है, होर कुछ मंगन दी इश्या नह तो गुरू साहीब जी ने कहा पाई मांज जी मंग लो जो मंगना है अध कैपु कलियुग दा समा है सिप्रेश की अधि होया गुरु सहीब जी गुरु मुद्धा जगलंगनहारा . ऐसी पाई मन्ज जी cruise सेवह से करुदे दिधया वहे गुरुजी का ऐसा वहे गुरुजी दिफते बार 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 थाए वाय है